Hello everyone, welcome back to my channel Srishti Creative Ideas hair and beauty tips. अगर आप भी अपने सफ़ेद बालों से परेशान हो तो ये है रेमेडी आपके बालों को जड़ों से काला बनाएगी। काला बनाने के लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है, होम मेड remedies का यूज़ करना है। मार्केट वाली dye आप भूल जाओगे अगर आप मेरे चैनल पर आकर मेरी बताई हुई रेमेडी को यूज़ करोगे। मेरी बताई हुई रेमेडी इफ़ेक्टिव है, वो आपके बालों को जड़ों से काला बनाएगी, लंबा बनाएगी, घना बनाएगी और उसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, क्योंकि हम नेचुरल चीज़ों का यूज़ करते हैं, कोई भी ऐसा केमिकल वाली चीज़ों का यूज़ नहीं करते हैं। लोहे का बर्तन I hope आप सबके पास होगा। मैंने इसमें चटनी बनाई थी आंवला की, उसकी जो गुठलियाँ हैं उसमें थोड़ा बहुत आंवला भी है वो ले लिया है। अगर आपके पास ये फ्रेश आंवला नहीं है, आंवला पाउडर ले सकते हो एक से दो चम्मच, या फिर ड्राई जो आंवला आते हैं वो ले सकते हो तीन से चार। मैंने आधा ग्लास पानी डाला और इसको ढक्कन लगाकर छोड़ दिया था दस मिनट के लिए। मैं थोड़े से काम में बिजी हो गई थी। उसके बाद मैंने यहाँ पर देख सकते हो पंद्रह बीस दाने डाले हैं मेथी के, क्योंकि अभी विंटर सीज़न नहीं है, समर सीज़न है, बहुत गर्मी हो रही है, इस वजह से यहाँ पर दाने मैंने कम डाले हैं। अगर कोई इसे सर्दियों में देख रहा है तो एक से दो चम्मच यहाँ पर फेनुग्रीक सीड के दाने ले सकता है, क्योंकि आपके बालों की जो रूट है उसको स्ट्रॉन्ग बनाता है, आपके बालों को चमकदार बनाता है, आपके बालों को स्ट्रॉन्ग बनाता है, आपका हेयर फॉल बंद करता है और आपके बालों की बहुत सारी समस्याओं को ख़त्म करने में हेल्प करता है मेथी दाना। तो ये मेथी दाने के समर की वजह से मैंने कम लिया है, आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हो अगर आपके एरिया में ज़्यादा सर्दी नहीं है। गैस पर रखकर मैंने इस पानी को अच्छी तरीके से बॉईल कर लिया है। बॉईल कर लिया है का मतलब अगर मैंने आधा ग्लास पानी लिया है तो वो एक कप से कम हो जाना चाहिए, या फिर यूँ मानिए कि एक गिलास मैंने पानी लिया है तो वो आधा गिलास पानी हो जाना चाहिए। इस रेमेडी को आप मल्टीपल तरीके से यूज़ कर सकते हो, मतलब कि आप इस रेमेडी को जब ये बनकर तैयार हो जाएगी तो आप इसमें हीना डालकर इसको बना सकते हो, आप इसमें सिर्फ हीना पैक भी डाल सकते हो, या फिर आप सीधा आंवला पाउडर डालकर इसको बना सकते हो, या फिर अगर आपको बहुत तेज़ गर्मी लग रही है साथ के साथ आपको बालों को काला भी करना है तो बस आपको इसमें डाल देना है क्या, जो हमारे घर में आसानी से मिल जाती है मुल्तानी मिट्टी, वो डालकर भी आप इसको पैक की तरह यूज़ कर सकते हो। नीचे उतार लिया था मैंने, इसको ठंडा होने दिया, वेट किया। ठंडा होने के बाद मैं इसे छान लूँगी और छानने के बाद आप देख सकते हो ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है, बिल्कुल ब्लैक कलर का हो गया है। लोहे का बर्तन लेने से इसमें आयरन के तत्व आ गए हैं। आप सबको पता होगा कि जब भी हम आंवला को लोहे के साथ कुछ भी करते हैं तो वो ब्लैक कलर का हो जाता है। यही सेम ब्लैक कलर आपके हेयर पर भी आएगा। अब अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं तो आप इसमें कोकोनट ऑयल मिक्स कर सकते हो एक चम्मच। अगर आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाना है तो आप इसमें कैस्टर ऑयल डाल सकते हो, लेवेंडर एसेंशियल ऑयल डाल सकते हो और दिन में दो से तीन बार कॉटन की हेल्प से या स्प्रे बोतल की हेल्प से इसको पूरे रूट से लेकर स्कैल्प तक आप स्प्रे कर लेना। अब यहाँ पर देखिए इस रेमेडी को कोई भी यूज़ कर सकता है, चाहे आप थर्टी प्लस के हो, फोर्टी प्लस के हो, फिफ्टी प्लस के हो या सिर्फ आप फिफ्टीन ईयर्स के हो, कोई भी कर सकता है, क्योंकि आजकल बारह तेरह चौदह साल के बच्चों के भी हेयर वाइट हो रहे हैं, तो इसको सभी कोई यूज़ कर सकता है।
और इसको यूज़ करने के दो तीन दिन बाद आप हेयर वॉश कर सकते हो। ऐसा नहीं कि आपने एक दिन में दो से तीन बार लगाया और आपको उसी दिन हेयर वॉश करना है। अगर कोई चाहे तो कर सकता है और अगर नहीं चाहता है तो वो दो से तीन दिन के बाद भी यूज़ कर सकता है। तो बालों की चमक, बालों की साइन, बालों की ग्रोथ, बालों की लेंथ सब कुछ आपको यहाँ पर दिख रही है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना और हमें सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और एक प्यारा सा कमेंट करके बताओ कि आप इसको कितनी बार यूज़ करोगे या फिर कोई और रेमेडी देखनी हो तो प्लीज़ कमेंट कर दें।
लाइक।